नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो Study in Sweden से रिलेटेड है। कौन सा इनटेक, जो मेजर इनटेक है सितंबर का। मैंने बहुत सारी वीडियोस में लगातार रिपीट करता आ रहा हूँ कि Crown Immigration को बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस है Sweden के साथ। नंबर ऑफ़ एप्लीकेशंस हम Sweden के एम्बेसी के अंदर डालते हैं वीज़ाज़ के लिए, इवन वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन्स के लिए। इवन बच्चे डिफरेंट डिफरेंट टाइप की प्रॉब्लम्स फेस करते हैं, उनको जब इंटरव्यू आ जाती है, जहाँ जो Sweden इमिग्रेशन एजेंसी है जब उनसे एडिशनल डॉक्यूमेंट मांग लेती है, जहाँ आपका डिसीज़न नहीं आता वहाँ से, तो आपकी क्लासेस स्टार्ट होने वाली होती है, तो तब आपने क्या प्रिकॉशंस लेने हैं। आपका रेजिडेंसी परमिट अप्रूव्ड हो जाता है लेकिन आपको इन टाइम नहीं मिलता है, बट आपने वहाँ जाकर क्लासेस अटेंड करनी होती हैं, उसकी डेडलाइन दी होती है, तो तब क्या प्रिकॉशंस लेने हैं। आपने वहाँ बैचलर करने के लिए जाना है तो आप बैचलर में किस वे से एडमिशन ले सकते हैं वहाँ पर विदाउट आईएलटीएस। जैसे कंप्लीट अगर मैं बोर्ड्स की बात करूँ, जो स्टेट बोर्ड्स होती हैं, जहाँ से बच्चे ने ट्वेल्थ की होती हैं, मैं उन बोर्ड्स की बात करूँगा। जैसे मैं जीसीएसई बोर्ड की बात करूँ, क्योंकि यूके की बोर्ड ही है। आईबी डिप्लोमा जिसको हम इंटरनेशनल बकलोरियर कहते हैं, जो कि स्विट्ज़रलैंड की बोर्ड है, जहां आपने आईसीएसई बोर्ड से अपनी ट्वेल्थ की है, जहां आपने सीबीएसई बोर्ड से अपनी ट्वेल्थ की है, जहां आपने स्टेट बोर्ड से अपनी ट्वेल्थ की है, चाहे Punjab बोर्ड है चाहे हरियाणा है, ये पांच मेन बोर्ड हैं। आपकी बोर्ड्स को देखने के बाद मैं आपको बता सकता हूं कि आपका Sweden में डायरेक्टली बैचलर में एडमिशन आ सकता है या नहीं आ सकता है। वो फिर डिपेंड है आप आईसीएसई बोर्ड के हैं, सीबीएसई बोर्ड से हैं, या आप जीसीएसई बोर्ड से, या आईबी डिप्लोमा या स्टेट बोर्ड से हैं। ये वो ही बता सकता है जिसको इन कंट्रीज़ के बारे में मान्यूटली एक्सपीरियंस है। आपको केस जब आपने अपने डिपेंडेंट बच्चों के साथ अप्लाई करना है, सिंगल अप्लाई करना है, जहाँ अपनी सिर्फ स्पाउस के साथ अप्लाई करना है, तो क्या प्रिकॉशंस लेने हैं। क्या आपने जो अपनी Sweden की एप्लीकेशंस टुगेदर डालनी है, जहाँ आपका वीज़ा ग्रांट होने के, रेजिडेंसी ग्रांट होने के बाद डालनी है। ये वही एक्सपीरियंस कंसल्टेंट बता सकता है जिनको इन चीज़ों के बारे में मान्यूटली एक्सपीरियंस है, जो इन चीज़ों को रेगुलर कर रहा है। ऐसी चीज़ें Crown Immigration की फिंगर्स के ऊपर हैं। अभी रिसेंटली <clears throat> मुझे एक दो दिन पहले एक कंप्लेंट आई है बच्चे की, <clears throat> बहुत बड़ी कंपनी है, I think so Delhi के अंदर है, और उसके बहुत सारे ब्रांचेस भी है डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में। बच्चे ने सॉरी डिफरेंट डिफरेंट प्लेस में इंडिया के अंदर, बच्चे ने उनके थ्रू अपना स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई किया था Sweden का। बच्चे की सिंगल एप्लीकेशन डाली गई, स्टूडेंट का वीज़ा आ गया। जो उसने अपनी स्पाउस का वीज़ा था वो कहते कि आपके वीज़ा के बाद डालेंगे। चलो बच्चे ने फिर भी उनकी बात समझ ली, डाली एप्लीकेशन स्पाउस की। उसकी स्पाउस की एप्लीकेशन ही गलत अप्लाई कर दी किसी डिफरेंट कैटेगरी में, सेटलमेंट के लिए अप्लाई कर दी। करनी थी डिपेंडेंट की, स्टूडेंट डिपेंडेंट की, लेकिन अप्लाई उसकी सेटलमेंट वाले में अप्लाई कर दी। बच्चा इतना परेशान है, कभी हमें फ़ोन कर रहा है सर कुछ करिए। मैंने भी बच्चे को स्ट्रेट फॉरवर्ड बताया, देखिए सर मेरी सर्विस हायर करना चाहते हैं, सीरियस हैं तो registered with us, deposit our registration fees, then I will properly go through your case, फिर मैं आपको फर्दर गाइड कर सकता हूँ मैं क्या कर पाऊँगा। फ़ोन करेंगे, मैसेज देंगे, सॉरी मैं कोई भी हेल्प नहीं कर पाऊँगा। मैं हर एक वीडियोस में बार बार बताता हूँ, आप हमारी वीडियो ज़रूर फ्री ऑफ कॉस्ट देखें, अपना नॉलेज इन्हेंस करें, आपसे चीटिंग नहीं होगी, ये हमारी गारंटी है अगर आप हमारी वीडियोस को भी फॉलो करते रहेंगे। हाँ, अभी सर्विस चाहिए तो आपको हमारे साथ रजिस्ट्रेशन करवानी पड़ेगी। अभी मैं डिस्कस करूंगा सितंबर का जो मेजर इनटेक है उनको रिजल्ट्स अभी आने हैं बच्चों के, मास्टर वालों के और बैचलर वालों के। मेरे पास 23 केसेस हैं टोटल, 23 केसेस Sweden के। इन सब स्टूडेंट्स के हमने एडमिशन्स डाले थे, इनमें से ट्वेंटी बच्चों का रिजल्ट्स आ चुके हैं, उनमें से दो बच्चे रिजेक्टेड भी हुए हैं जिनका एडमिशन नहीं आया, तीन बच्चे वेटिंग में है, उनका अभी पेंडिंग में दिखा रहा है जो एडमिशन की कंफर्मेशन आनी है। इसके अंदर तीन बच्चे तो सिर्फ जिन्होंने बैचलर डिग्री करने के लिए जाना है, बाकी सारे मास्टर वाले हैं। डिफरेंट डिफरेंट टाइप की प्रोफाइलें हैं, डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स में डाला है और हमें ही मालूम है कि कौन सा programme with MOI medium of instructions के साथ डालना है, कौन सा प्रोग्राम आईएलटीएस के साथ डालना है, कौन सा प्रोग्राम अब अभी कौन से यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई करने के लिए जा रहे हैं जहां पे आपकी पीटी एक्सेप्टेबल है, पीटी का स्कोर कितना होना चाहिए। अगर आपका पीटी का स्कोर कम है या आईएलटीएस का स्कोर कम है तो फर्दर क्या प्रिकॉशंस लेने हैं वो वही बता सकता है जिनको इन चीज़ों के बारे में एक्सपीरियंस है। ऐसे नहीं है कि हमने वीडियो डाल दी, हमारी वीडियो देखे और दो चार लोग स्टार्ट कर दें। एटलीस्ट किसी के भी थ्रू आप अपना किसी भी कंट्री का वीज़ा अप्लाई करने के लिए जा रहे हैं, एटलीस्ट उसका नॉलेज ज़रूर चेक करें, सिर्फ वीज़े ना देखें। ये नहीं है कि उसने आपको वीज़े दिखा दिए तो आपका भी वीज़ा आ जाएगा, उसके बाद अपना डिसीज़न लें। अभी <clears throat> मैं Sweden के लिए जो जो वीडियो बना रहा हूँ इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मैंने बताया कि जो Sweden है बहुत फास्ट कंट्री है, they are giving the decision जो उन्होंने अपनी डेडलाइन बताई होती हैं। तो अभी मैं बच्चों को और पेरेंट्स से बार बार रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपने Sweden की या आपने फिनलैंड की एप्लीकेशंस डाली हुई हैं तो आप जितनी जल्दी हो, जब आपका एडमिशन आ जाता है इमीडिएटली आपने अपनी ट्यूशन फीस यूनिवर्सिटी को भेजनी इमीडिएटली, और इमीडिएटली अपनी रेजिडेंसी कार्ड अप्लाई करनी है। जितना आप डिले करेंगे उतनी ज़्यादा आपको इन दोनों कंट्रीज़ में प्रॉब्लम आएगी। क्यों? क्योंकि हमें मालूम है कि हमने प्रीवियसली कैसी कैसी प्रॉब्लम्स फेस की है।
जब मैं वो प्रॉब्लम फेस करता हूँ तो उसके लिए हम सोल्यूशन ढूंढते हैं कि वो सोल्यूशन जो हमने फाइंड आउट किया है वो हम अपने प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट्स के ऊपर इम्प्लीमेंट करें, ताकि वो हमारे जो प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट है इस टाइप की गलती ना करें। तो मैंने आपको क्लियर कर दिया, जब भी आपके डिसीजन डिसीजन कब आने हैं, जो डिसीजन फाइनल मास्टर वालों के सेवन अप्रैल को आपकी नोटिफिकेशंस आ जाएंगी, कहाँ कहाँ पे आप क्वालिफाइड किए हैं। बट अभी आप अपने पोर्टल पर जाकर चेक कर सकते हैं आप कौन कौन से प्रोग्राम में सिलेक्टेड है, रिजेक्टेड है, डिलीटेड है। बट सेवन्थ ऑफ अप्रैल को उनका पीडीएफ कंप्लीट नोटिफिकेशंस एडमिशंस की आ जाएगी। तो जो बच्चे रह गए बैचलर वाले, उनकी तेरह अप्रैल को आएगी। तेरह अप्रैल को जब आ जाएगी नोटिफिकेशन, उसके बाद इमीडिएटली फीसें कैसे ट्रांसफ़र करनी है अपने कंसल्टेंट से आप ओपिनियन ले सकते हैं। हाँ, जिन बच्चों ने हमारे थ्रू अप्लाई किया है तो उनका तो हम definitely as early as possible डालेंगे डालेंगे। अभी मैं क्यों कहता हूँ कि एज़ अर्ली एज आपने डेडलाइन चेक नहीं, डेडलाइनों के ऊपर नहीं डिपेंड रहना। अभी इसकी डेडलाइन पंद्रह जनवरी थी, जिन्होंने Sweden में जाना था पंद्रह जनवरी डेडलाइन थी आपको एडमिशन अप्लाई करने के लिए। तो अभी सात और ये तेरह चौदह अप्रैल बता दिया था जब इनके रिजल्ट आने हैं। बट मैं बच्चों से ये बताता हूँ कि आपने पंद्रह जनवरी की वेट नहीं करनी। अगर आप एक महीने दो महीने पहले अपना एडमिशन अप्लाई कर लेते हैं, उसकी एप्लीकेशन फ़ीस भेज देते हैं, तो वहाँ की जो एजेंसीज़ हैं, वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ हैं, जो यूनिवर्सिटी एडमिशन्स हैं, they are immediately taking the action on your application. Action क्या लेंगे कि आप कौन कौन से में सेलेक्ट हुए हैं, कौन कौन से में रिजेक्ट हुए हैं। अगर आप किसी में रिजेक्ट होते हैं तो हम उसको चेंज कर सकते हैं डेडलाइन से पहले पहले। इसलिए हम हर एक कंट्री में यही बच्चे से सजेस्ट करते हैं कि डेडलाइनों की वेट नहीं करनी है, वेट करेंगे तो आपका अपना नुकसान होगा। अभी जिस बच्चे का यहाँ पर एडमिशन नहीं हो पाया तो उनके लिए अभी हमारे पास ऑप्शन है ना, हमें अभी फरवरी में पता तो चल गया ना, फरवरी आज बीस इक्कीस फरवरी हमें पता चल गया कि हाँ इसका ये रिजेक्टेड हुआ, तो हम इसका अनदर किसी कंट्री के अंदर डालें। तो ये वो ही कंसल्टेंट कर सकता है जिसको अच्छा एक्सपीरियंस है। तो इन बच्चों को अभी इनमें मैक्सिमम सिंगल भी है, स्पाउस वाले भी हैं, प्रीवियसली डिपोर्टेड केसेस भी हैं, व्हाट्सएवर डिफरेंट टाइप की प्रोफाइल्स थी जिन्होंने हमें संपर्क किया है। इसी के कारण हमें ज़्यादा एक्सपीरियंस मिलता है कि लास्ट टाइम एस टाइप की प्रोफाइल थी, क्योंकि मैं केस स्टडी इसीलिए डालता हूँ अपने चैनल के ऊपर कि ये प्रोफाइल थी, इसको हमने इस कंट्री का वीज़ा लेकर दिया है। इसलिए अगर आपने Sweden का कौन सा इंटेक जैन 2023, जिन्होंने जनवरी 2023 में Sweden में जाना है, उनके भी पोर्टल अभी फर्स्ट जून को ओपन होने वाले हैं, उनको आज से ही प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। मैं फिर बताऊं, एडवांस में चलेंगे तो आपको बेनिफिट रहेगा। फर्स्ट जून से पोर्टल ओपन होने वाले हैं। जिन बच्चों ने जैन 2023 में Sweden में जाना है तो उनके लिए भी मेरी रिक्वेस्ट है कि वो एज अर्ली एज पॉसिबल अपने कंसल्टेंट से संपर्क कर सकते हैं। जिन्होंने हमारे थ्रू अप्लाई करना वो हमें भी संपर्क कर सकते हैं। अभी इनकी फंडिंग के बारे में, फंड्स क्या क्या कितने कितने रिक्वायरमेंट है, डिपेंड है, आप सिंगल हैं, फैमिली के साथ हैं, वो वो हम अपने क्लाइंट को प्रॉपरली गाइड करेंगे, इवन इंटरव्यू की प्रिपरेशन करवाएंगे, जहाँ पर इंटरव्यू आ जाती है, कोई पेंडेंसी, कोई डॉक्यूमेंट, वो सब कुछ Crown Immigration प्रॉपरली करवाएगा। Crown Immigration को Sweden से रिलेटेड बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। आप ऑलरेडी वहाँ पर पहुँच चुके हैं, आपने अपनी स्पाउस को बुलाना है या अपने पेरेंट्स को वहाँ पर आपने मिलने के लिए बुलाना है, या ऑलरेडी आप Sweden में है, वहाँ से रीलोकेशन रीलोकेट होना चाहते हैं किसी अनदर शेंगन में, तब भी Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है। क्या आपका वो कंसल्टेंट इस टाइप की सर्विसेज प्रोवाइड कर सकता है जिसके थ्रू आपने ऑलरेडी अप्लाई किया हुआ है? इवन हमारा अपना ओन प्रेजेंस है शेंगन कंट्रीज़ के अंदर, पुर्तगाल के अंदर, क्या आपके कंसल्टेंट की है? वो ने तो सिर्फ आपको प्रमोशन दिखानी है, मेरे वीज़े आ गए, वीज़े आ गए, लेकिन फिर भी ये पूछिए कि अगर आपका Sweden का रिजेक्ट हो जाता है उसके बाद उसके पास क्या ऑप्शंस हैं। ये सारा कुछ चेक करने के बाद अप्लाई करने की कोशिश करें। इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं ऑलवेज अपने Social Media पर डालता रहता हूँ। और आप चाहते हो Whatsapp पर वीडियो में अपने Social Media सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन आप तक आए तो आपको हमारे जितने भी Social Media को इमीडिएटली फॉलो करना पड़ेगा। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.